मित्रों जय माता दी। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2023 में ललिता पंचमी कब है, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और पंचमी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, हर वर्ष आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि को ललिता पंचमी मनाई जाती है और ललिता पंचमी को उपांग ललिता व्रत के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन माता ललिता का व्रत रखना अत्यंत ही शुभ और मंगलकारी माना जाता है। ललिता पंचमी शारदीय नवरात्रि के पांचवें दिन उपांग ललिता व्रत के नाम से भी जाना जाता है। ललिता देवी माता सती का ही रूप मानी जाती हैं, जिन्हें त्रिपुर सुंदरी भी कहा जाता है। आदि शक्ति माता ललिता दस महाविद्याओं में से एक हैं। यह व्रत बहुत ही शुभ फल देने वाला होता है। माता त्रिपुर सुंदरी की आराधना करने से धन, ऐश्वर्य, भोग एवं मोक्ष की प्राप्ति होती है। मित्रों, अब ललिता पंचमी की पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। ललिता पंचमी के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके खुद को शुद्ध कर ले, फिर भगवान सूर्य को जल अर्पित करें। इसके बाद एक चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर उस पर जल का छींटा दे। इसके बाद माता ललिता की मूर्ति या चित्र स्थापित करें और उस पर जल का छींटा दें और माता के चरण धोएं। इसके बाद माता को श्रृंगार की सभी वस्तुएं अर्पित करें और लाल पीले फूलों की माला, मिठाई, फल भी अर्पित करें। फिर उनके आगे घी का एक मुखी दीपक जलाएं और माता की आरती करके पूजा का समापन करें। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में ललिता पंचमी 19 अक्टूबर 2023 दिन गुरुवार को मनाई जाएगी। पंचमी तिथि प्रारंभ होगी 19 अक्टूबर 2023 को सुबह एक बजकर बारह मिनट पर। पंचमी तिथि समाप्त होगी 20 अक्टूबर 2023 को सुबह बारह बजकर इकतीस मिनट पर।